हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल PratapGTech में। मैं आपका दोस्त Tej Pratap. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो नए स्टूडेंट आए हुए हैं, मतलब जिनका एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू एडमिशन हुआ है, वो अपना Enrollment number कैसे प्राप्त करें। दोस्तों, Enrollment नंबर क्या होता है? ये आपका एक ऐसा नंबर होता है जो आपको डिप्लोमा करते वक्त और डिप्लोमा के बाद भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आपको कॉलेज की तरफ से नामांकन किया जाता है। इसी Enrollment नंबर के थ्रू अपना रिजल्ट भी देख सकते हैं और एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम बात करेंगे इस विषय पर कि आप अपना Enrollment number कैसे पाएँ। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, देखा जाएगा कि एप्लीकेशन जो BTEUP की तरफ से है वो क्या कहता है। देखिए, आप सबसे पहले देखेंगे
दिनांक दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस यानी दो ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को यह एप्लीकेशन पारित किया गया है।
जो सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, इसमें सभी प्रधानाचार्य जो गवर्नमेंट के हों, अनुदानीय हों या फिर प्राइवेट के हों, उन सभी प्रधानाचार्य को यह एप्लीकेशन भेजा गया है। इस एप्लीकेशन का विषय क्या है दोस्तों, विषय हम देखेंगे। इस एप्लीकेशन का विषय कह रहा है कि विषम सेमेस्टर परीक्षा 2022 हेतु नव प्रेषित छात्र छात्राओं का नामांकन प्रक्रिया का कार्य परिषद की वेबसाइट www.bteup.ac.in के थ्रू किया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो के साथ आप बने रहें, मैं पूरा डिटेल दूंगा कि आपको कैसे Enrollment नंबर के लिए रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, तो हम देखते हैं। महोदय, कृपया परिषद द्वारा पूर्व में प्रेषित पत्रांक संख्या प्रासिप परिषद 2021 56 11 दिनांक 14 नवंबर 2021 शैक्षिक कैलेंडर, यानी जो आपका कैलेंडर लॉन्च हुआ था वो 14 नवंबर 2021 को लॉन्च किया गया था, उसके संदर्भ में ग्रहण करने का कष्ट करें। उक्त पत्र के अनुक्रम में शैक्षिक सत्र 2021-22 हेतु विषम सेमेस्टर परीक्षा 2022 में नौ प्रेषित छात्र छात्राओं का नामांकन, मतलब जिन्होंने नया एडमिशन लिया है उनका नामांकन दिनांक 15 नवंबर 2021 से 10 दिसंबर 2021 के मध्य संपन्न कराने द्वारा प्रस्तावित हुआ है। ठीक है, अब आगे देखिए, यहाँ पर भी अवगत कराना है कि विषम सेमेस्टर परीक्षा 2022 में नए स्टूडेंट्स का नामांकन परिषद की वेबसाइट www.bteup.ac.in के द्वारा निर्धारित अवधि में पूर्ण किया जाना है। ठीक है दोस्तों, आपका जो BTEUP का जो साइट है उसके थ्रू आपका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। ठीक है, उक्त के संबंध में समस्त संस्थाओं को निर्देशित किया जाता है, ये कॉलेज के लिए है, निर्देशित किया जाता है कि नामांकन से संबंधित छात्र छात्राओं का विवरण संलग्न के अनुसार संकलित कर लें, मतलब कलेक्ट कर लें, एवं नामांकन प्रक्रिया शुरू होते ही नौ प्रेषित स्टूडेंट मतलब कि नए स्टूडेंट, नौ प्रवेशित स्टूडेंट का नामांकन निर्धारित अवधि में पूर्ण करना सुनिश्चित करें। दोस्तों 15 नवंबर से 10 दिसंबर के बीच में आपके Enrollment नंबर के लिए रजिस्ट्रेशन कर लेना है। आप अपने अध्यापक को या फिर प्रधानाध्यापक को जोर देकर आप करा लीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं आपके इस नामांकन के लिए, ठीक है। तो चलिए हम उस डिटेल के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या-क्या डिटेल होना चाहिए। देखिए देखिए सबसे पहले क्या, आपका नाम, फादर्स नेम होना चाहिए, मदर्स नेम होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, जेंडर, कैटेगरी किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सब कैटेगरी, माइनॉरिटी होना चाहिए, आधार नंबर और जीकप Enrollment नंबर जिसके थ्रू आपने अपना एंट्रेंस एग्जाम दिया था, ठीक है। अब देखिए दूसरा डिटेल क्या होना चाहिए, कंप्लीट एड्रेस जो आपके आधार कार्ड पे या हाई स्कूल पे होगा वो कंप्लीट एड्रेस, डिस्ट्रिक्ट और तहसील का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्टेट आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपके एरिया का पिन कोड, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। दोस्तों अगर आपने ईमेल आईडी नहीं होती ईमेल आईडी बना लीजिएगा, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट रिक्वायरमेंट क्या है डॉक्यूमेंट्स की। एग्जामिनेशन नेम, बोर्ड यूनिवर्सिटी, ठीक है, ईयर ऑफ पासिंग, आप कहाँ से पास किए हैं, एग्जामिनेशन नेम मतलब कि हाई स्कूल इंटर जो भी आप पास किए हैं वो, ठीक, और ईयर ऑफ पासिंग किस ईयर में पास किए हैं और परसेंटेज क्या है आपका, ठीक है। और लास्ट दो डॉक्यूमेंट्स क्या होना चाहिए, स्कैंड फोटो स्टेट जो चालीस तीस से पचास के बी के बीच में होना चाहिए उसका साइज, ठीक है, स्टूडेंट सिग्नेचर और स्टूडेंट का सिग्नेचर होना चाहिए, ठीक है। इतना सारा डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए और आप अपने कॉलेज में इसको जमा कर देंगे और टीचर्स आपका रजिस्ट्रेशन कर देंगे और आपको Enrollment नंबर प्राप्त हो जाएगा, जिससे आपको एग्ज़ाम देने में और आपका रिजल्ट प्राप्त करने में आसानी होगी। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो। यार आपके लाइक से हमारा एक मोटिवेशन बनता है। तो दोस्तों ऐसे ही मैं वीडियो लाता रहूँगा और आप नए हैं इस चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि पॉलिटेक्निक से जितने भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहले मैं आप तक दूंगा। थैंक यू, जय हिंद।